नमस्कार, वेलकम टू माय चैनल. मैं हूं मनीषा। दोस्तों, सबसे पहले तो आप सभी को नए वर्ष की बहुत सारी शुभकामनाएं। आपका नया वर्ष शुभ हो, मंगलमय हो, आप सभी की मनोकामनाएं पूर्ण हो, माता महालक्ष्मी की कृपा आप सभी के जीवन में सदैव बनी रहे, ऐसी मेरी शुभकामना है। चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। दोस्तों, आज के वीडियो में हम आपको घर गृहस्थी पूजा पाठ से संबंधित कुछ एक महत्वपूर्ण जानकारियां लेकर आए हैं, साथ ही कुछ आपके सवालों के जवाब भी होंगे। तो चलिए देर न करते हुए वीडियो की शुरुआत करते हैं। और दोस्तों, यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो एक बार हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, जिससे हम कोई भी नोट वीडियो डालते हैं उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले आए। और हमारी वीडियो आपको हेल्पफुल लगती है तो प्लीज़ प्लीज़ एक लाइक का बटन ज़रूर दबाएं। चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। दोस्तों, हम बात कर रहे हैं पूजा पाठ से संबंधित, तो पहले पूजा पाठ की ही बातें कर लेते हैं। पूजा पाठ करके ही हमें अपने दिन की शुरुआत करनी होती है, तो कुछ एक बातों को ध्यान में रखना होता है। तो हमें कम प्रयास के साथ ही भगवान की असीम कृपा प्राप्त होगी। जैसे कि भगवान गणपति को क्या चीजें प्रिय हैं, तो आप उन्हें दूर्वा चढ़ाएं। पूजन में बिना दूर्वा के भगवान गणेश का पूजन अधूरा माना जाता है और बहुत जल्दी प्रसन्न भी हो जाते हैं। तो हरी दूर्वा जो घास होती है उसे जरूर आप कहीं ना कहीं से प्रयत्न करके ले आएं। आप एक गमले में भी लगा सकते हैं। और भोल भगवान गणेश के सिर पर दूर्वा घास चढ़ाई जाती है। तो इस तरह से आप पूजन में इस्तेमाल करें। अगली महत्वपूर्ण बात आती है भगवान भोलेनाथ से संबंधित। भोले भंडारी हैं, बहुत ही जल्दी प्रसन्न हो जाते हैं। बहुत ही कम चीजों से भगवान भोलेनाथ की पूजा हम कर सकते हैं, लेकिन भगवान भोलेनाथ को क्या प्रिय है? देखिए, किसी को आप उनके प्रिय वस्तुएं देते हैं तो वो बहुत जल्दी प्रसन्न होते हैं। तो भगवान भोलेनाथ की पूजा में भस्म का इस्तेमाल आप जरूर किया करें। ऐसी मान्यता है कि यदि हम एक हजार बार भगवान भोलेनाथ का पूजन करते हैं, मंत्रों का जप करते हैं और वहीं पर एक बार यदि हम भस्म के साथ भगवान भोलेनाथ का अभिषेक करते हुए पूजन करते हैं, या आप भस्म चढ़ाई दें उनके ऊपर, शिवलिंग पर आप भस्म चढ़ाएं भगवान भोलेनाथ के मंत्रों के साथ में, तो भगवान की कृपा आपको प्राप्त होती है। कहने का अर्थ है कि बहुत ही कम समय में भगवान भोलेनाथ आपकी मनोकामनाएं पूर्ण करते हैं। तो ये आप जरूर ध्यान रखें। और आप सभी को पता ही है कि भगवान शालिग्राम की पूजा तुलसी दल के बिना अधूरी मानी जाती है। तुलसी दल आप उन्हें जरूर इस्तेमाल करें। यदि ऐसे दिन हैं कि जब हम तुलसी नहीं तोड़ सकते हैं, गमले से ले सकते हैं। तो जो वहाँ पे बिखरे हुए पत्ते होते हैं, उनका भी इस्तेमाल शालिग्राम के पूजा के लिए कर सकते हैं। या फिर आप तुलसी की माला, एक तुलसी की माला भगवान शालिग्राम के पास में ज़रूर आप रखा करें, इससे भी शालिग्राम की कृपा आपको प्राप्त हो सकती है। ये भी बहुत ही शुभ होता है। तो ये भी आप करके देखें। और वहीं पर भगवान शिव से संबंधित एक बहुत अच्छी बात याद आ गई कि शिवलिंग पर आप तुलसी की मंजरी चढ़ा सकते हैं। जैसे कि पाँच प्रकार के फूल, पाँच प्रकार के फलों की बात हमारे शास्त्रों में बहुत ज़्यादा बताई गई है। तो पाँच फूलों में भगवान शिव को तो सफ़ेद पुष्प अप्रिय है, आप सभी को पता है। लेकिन भगवान शिव के पूजन में यदि हम पाँच प्रकार के पुष्पों का इस्तेमाल करते हैं तो सबसे पहला तुलसी की मंजरी होती है, दूसरा कमल पुष्प होते हैं, तीसरा सफ़ेद पुष्प होता है, चौथा पीले रंग का पुष्प होता है। कोई भी पीले रंग का पुष्प हो, गेंदे का पुष्प है, कुछ भी आप इस तरह से पाँच रंग के पुष्प और वहीं पर नीले रंग के पुष्प, नीले रंग का पुष्प अपराजिता का होता है, तो अपराजिता का पुष्प आप ले लें, वो आप चढ़ाएँ, बहुत ही शुभ होता है। इस तरह से पाँच प्रकार के फूलों से भी भगवान शिव को प्रसन्न किया जा सकता है। अगला बहुत सारा सवाल आया है आप सभी का कि हम व्रत उपवास की शुरुआत कब से करें? तो हम हमेशा आपको बताते हैं कि शुक्ल पक्ष से ही किसी भी व्रत की शुरुआत करनी चाहिए। शुक्ल पक्ष का अर्थ होता है कि उस समय जो चंद्रमा की स्थिति होती है वो पूर्ण होती है और जब चंद्रमा मन से जोड़ के देखा जाता है तो उसी प्रकार से हमारी मनोस्थिति भी बहुत ही अच्छी होती है और अच्छे मन से यदि हम कोई कार्य करते हैं तो वो उसका अंत भी अच्छा होता है। इसलिए आप शुक्ल पक्ष देखकर ही किसी भी व्रत की शुरुआत करें, चाहे प्रदोष व्रत की शुरुआत हो, शुक्रवार व्रत का हो, वीरवार व्रत का हो, कोई भी व्रत हो। और जब उद्यापन की बात आती है तो जब हमारा उद्यापन यानी कि जब हमारा संकल्प संपूर्ण हो जाता है तो अंतिम दिन करने का विधान है। अब अंतिम दिन यदि आप पीरियड से हो जाते हैं, आपके परिवार में ऐसी कोई आकस्मिक घटना घट जाती है जिसके कारण आप उद्यापन नहीं कर पाते हैं, तो आप आगे भी बढ़ा सकते हैं, लेकिन व्रत आपको लगातार करते ही रहना है। एक दो व्रत ही, ज्यादा नहीं कि आप तीन चार करते ही रहें, बस एक। अगर आपको अंदेशा भी हो जाए कि अगले को हम नहीं कर पाएँगे तो लास्ट वाले दिन जब आपका व्रत संपूर्ण हो रहा है तो अंतिम व्रत वाले दिन ही आप उद्यापन वगैरह कर दें, स्वयं प्रसाद ना ग्रहण करें, क्योंकि देखिए उद्यापन में हम सभी अनाज वगैरह सब चढ़ाते हैं जो कि हम नहीं खाते हैं, तो वो सभी चीजें आप बचा के रखें, अगले दिन खा सकते हैं। तो इस तरह से ये उद्यापन और उसके करने की बात आती है। और कई लोगों ने एकादशी व्रत करने के बारे में और उद्यापन के बारे में जानना चाहा है, तो एकादशी व्रत करने के कुछ नियम होते हैं जो कि मैंने आपको अलग-अलग वीडियो दी है, तो आप वह देखें। वैसे उत्पन्ना एकादशी से ही एकादशी व्रत की शुरुआत होती है और कुल पूरे वर्ष में 26 एकादशियां होती हैं। यदि हम जो अधिक मास होता है उसकी भी दो एकादशियां जोड़ देते हैं, शुक्ल पक्ष और कृष्ण पक्ष की, तो कुल 26 एकादशियां हो जाती हैं। तो पूरे एकादशी का आप व्रत वर्ष भर करें तब उद्यापन करें, या फिर दो चार एकादशियां करके भी उद्यापन कर सकते हैं। लेकिन उद्यापन के लिए जो सही समय होता है वह माघ का महीना माना जाता है, जिस महीने में जो है तिल वाली एकादशी आती है वो बहुत ही अच्छी होती है। तो उस एकादशी पर आप यदि उद्यापन करते हैं तो आपके लिए अच्छा होता है। और जो एकादशी का व्रत होता है वो सभी कर सकते हैं, लेकिन एक बात का आपको ध्यान रखना है कि दसवीं ग्रसित एकादशी का मान्य आप ना करें। अक्सर आपने देखा होगा कि दो दिन एकादशियां पड़ती हैं, तो जो एकादशी द्वादशी से संबंध रखती है, कभी-कभी त्रयोदशी से संबंध भी रख लेती है, यानी कि आपको सूर्योदय के साथ एकादशी मिल जाती है और साथ में फिर दिन भर द्वादशी, शाम को प्रदोष काल में प्रदोष, तो ये एकादशी सबसे उत्तम होती है। तो इस तरह से दोस्तों आपको दसवीं रहित एकादशी का चुनाव करना चाहिए, ये आपने जाना। अब बीमारी से बचने के लिए कौन सा व्रत होता है, कई लोगों ने पूछा था। तो सोमवार का व्रत बीमारियों से हमें बचाता है। सोमवार का व्रत हमारी मानसिक स्थिति को मजबूत करता है। सोमवार का व्रत चंद्रमा को मजबूत करता है, यानी कि चंद्र ग्रह से जोड़ के देखते हैं और चंद्रमा मन का मालिक होता है। तो इसीलिए सोमवार का व्रत आप करना प्रारंभ करें, भगवान शिव की पूजा करना प्रारंभ करें। शिव की पूजा कैसे की जाती है उस पर मैंने कई आपको वीडियो दी है, मंत्र भी पूजा करके भी दिखाया है, तो वह सभी वीडियोस आप देखें और आप सोमवार व्रत का पूजन अर्चन करें। अगला महत्वपूर्ण सवाल बहुत सारे लोगों का था दोस्तों कि हम किसी भी चीज की शुरुआत यानी कि जीवन में तरक्की पाने के लिए क्या करें, कौन सा व्यवसाय करें, कैसे क्या करें, बहुत सारे लोगों का प्रश्न आया है। तो सबसे पहले तो ये आपके बर्थ चार्ट से ही आकलन लगाया जा सकता है कि आपके ग्रहों के अनुसार कौन सा आपको व्यवसाय सूट करता है। लेकिन एक आप ध्यान में रखें बात भी कि कोई भी व्यवसाय छोटा या बड़ा नहीं होता है, व्यवसाय व्यवसाय होता है। लेकिन आप कोई भी चीज में आगे बढ़ना चाहते हैं, धन कमाना चाहते हैं, तो आप धन के पीछे ना भागें, आप अपने काम पर ध्यान दें, निरंतर अभ्यास करना चाहिए। हम कोई चीज बार-बार लगातार करते हैं तो उसका अभ्यास हमें इस तरह से हो जाता है कि हम आंख बंद करके भी वो कार्य करते हैं तो वो हम सही और सटीक तरीके से करते हैं। इसलिए बार-बार निरंतर अभ्यास करते करते हम आपको अपने आप को एक अच्छे स्थान पे पहुंचा सकते हैं। आपने वो कहावत भी सुनी होगी, रसरी आवत जात ते।
सिल पर परत निशान और बार बार अभ्यास जड़मत होत सुजान, यानी कि बार बार अभ्यास करने से पत्थर जैसे चीज पर भी रस्सी के निशान पड़ जाते हैं और बार बार अभ्यास करने से जो जड़मत यानी कि जिनकी बुद्धि भी कम होती है वो लोग अच्छे बुद्धिमान बन जाते हैं। इसलिए हमें कोई कार्य को एक दिन या दो दिन करके नहीं छोड़ना चाहिए, निरंतर लगातार आपको समय देना चाहिए, हर कदम एक दिन आपको आगे बढ़ाना चाहिए। तो ये छोटी-छोटी बातें हमें जीवन में ध्यान रखती होती हैं और इसी से हम आगे बढ़ते हैं, ठीक है। तो हमें उम्मीद है कि आप सभी को ये सभी जानकारियां अच्छी लगेंगी। आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और नए साल में आप सभी ईश्वर की आराधना करते हुए अपने नए वर्ष की शुरुआत करें। तो चलती मिलते हैं एक नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक आप अपना ख्याल रखें। जय माता दी।